वेंकटेश अय्यर के अर्धशतक और सुनील नारायण की तूफानी पारी से कोलकाता नाइट राइडर्स ने इंडियन प्रीमियर लीग में शुक्रवार को रॉयल चैलेंजर्स बेंगलुरु को सात विकेट से हराकर लगातार दूसरी जीत दर्ज की। आरसीबी के एक सौ तिरासी रन के लक्ष्य का पीछा करते हुए कोलकाता नाइट राइडर्स ने तूफानी पारियों से उन्नीस गेंद शेष रहते तीन विकेट पर एक सौ छियासी रन बनाकर आसान जीत दर्ज की। कोलकाता नाइट राइडर्स आईपीएल 2024 का मैच एक बहुत ही खास पल का गवाह बना। वो पल था विराट और गौतम गंभीर का गले लगना। आईपीएल 2023 के दौरान गंभीर, जो उस समय लखनऊ सुपर जायंट्स के मेंटर थे, नवीन उल हक के साथ हुए विवाद के बाद आरसीबी के विराट कोहली के साथ तीखी बहस में शामिल थे। दोनों स्टार क्रिकेटरों की बहस की तस्वीरें और वीडियो सोशल मीडिया पर काफी सुर्खियां बटोर रही थी। मैदान पर गौतम गंभीर आए और कोहली को गले लगाया और विराट ने उन्हें वापस से गले लगाया। वो मुस्कुराए और जाहिर तौर पर एक दूसरे से धीरे से बात की, कुछ ऐसे जो फैंस ने कई सालों में नहीं देखा है। हालांकि गंभीर और कोहली के बीच जो हुआ उसने कई लोगों को आश्चर्यचकित कर दिया है। मैच के कुछ घंटे पहले स्टार स्पोर्ट्स ने केकेआर के पूर्व कप्तान, जो अब टीम के मेंटर हैं, गंभीर के एक वीडियो क्लिप को शेयर किया, जिसमें उन्होंने कहा कि वो हमेशा से आरसीबी को हराना चाहते थे। इस घटना पर रवि शास्त्री ने कहा, विराट कोहली और गौतम गंभीर के बीच गले मिलने के लिए केकेआर को फेयर प्ले अवॉर्ड दिया गया। वहीं सुनील गावस्कर ने कहा, न केवल फेयर प्ले पुरस्कार बल्कि Oscar पुरस्कार भी।